Hi everyone, welcome once again to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी मन लगाकर कर रहे होंगे। चलिए आज के इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ SimilarWordsAndPronunciation. जी हाँ, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरह से इंग्लिश लैंग्वेज यानी कि english grammar में बहुत सारे ऐसे इंग्लिश के वर्ड्स होते हैं जो दिखने में एक जैसे होते हैं, यानी कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनकी स्पेलिंग एक जैसी होती है, उनका pronunciation भी एक जैसा होता है, लेकिन उनकी मीनिंग अलग हो जाती है। और कुछ ऐसे वर्ड्स भी होते हैं जिनकी स्पेलिंग अलग है, मीनिंग अलग है, लेकिन उनका pronunciation लगभग एक जैसा है, यानी क्लोज टू। तो चलिए ऐसे ही कुछ वर्ड्स की स्टडी कर लेते हैं और अपनी इन्फॉर्मेशन को बढ़ाते हैं और देखते हैं किस तरह से इन्हें हम प्रोनाउंस करेंगे और इनकी मीनिंग क्या-क्या होती है। आइए दोस्तों, वीडियो का सबसे पहला वर्ड हम लेते हैं। स्पेलिंग है बी ई ए आर। जी नहीं, इसे हम बियर प्रोनाउंस नहीं करेंगे, इसे प्रोनाउंस किया जाएगा बेयर। ध्यान दीजिए इसको मैं कैसे प्रोनाउंस कर रही हूँ, बेयर। देखिए एक्सेंट में एक तो यूके का एक्सेंट आता है यानी कि यूनाइटेड किंगडम, और एक एक्सेंट आता है यूएस का यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स। दोनों ही एक्सेंट यूज किए जा सकते हैं। आप सभी को मैंने पहले भी वीडियोस में बताया है कि यूके के एक्सेंट में आर को उच्चारित नहीं किया जाता है, यानी उसे प्रोनाउंस नहीं किया जाता है, उसे रोल्ड अप कर दिया जाता है टंग के भीतर यानी हमारी जीभ के अंदर। लेकिन यूएस में आर को उच्चारित किया जाता है, वो पूरी तरीके से ओपनली are को उच्चारित कर देते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर लिखा हुआ है बी ई ए आर, इसे हम प्रोनाउंस करेंगे बेयर। तो ये हो गया यूके का एक्सेंट। लेकिन यदि आप यूएस में जाएं और देखें कि इसे किस तरह से बोलते हैं लोग, तो इस वर्ड को आप कुछ इस तरह से बोला जाएगा, ध्यान से सुनिए, बोल सकते हैं आप बेयर, बेयर। देखिए आर का उच्चारण लास्ट में आ रहा है, तो ये है यूएस का एक्सेंट। तो इस तरह से इसे हम प्रोनाउंस कर सकते हैं। इसका मतलब होता है सहन करना। मीनिंग से पता चल रहा है कि यहाँ पर जो बेयर है यह एक वर्ब है। जी हाँ, यह एक क्रिया शब्द है जिसका यूज़ हम टेंस के अकॉर्डिंग करते हैं। चलिए देख लेते हैं एक और इसी से मिलता जुलता word, same spelling same pronunciation, B E A R यानी कि बेयर या फिर बेयर। यहाँ पर बेयर का मतलब होता है भालू, भालू मतलब द एनिमल, आप सभी जानते हैं। दोस्तों कभी-कभी स्टूडेंट्स मुझसे ये सवाल करते हैं कि मैम सिमिलर वर्ड्स के बीच में हम डिफरेंस कैसे करेंगे। मान लीजिए कोई व्यक्ति हमारे सामने इन दोनों वर्ड्स में से कोई एक वर्ड बोल गया है अपने कन्वर्सेशन में, हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी मीनिंग, कौन से अर्थ में यह वर्ड बोला गया है। वेरी सिंपल दोस्तों, किसी भी वर्ड को जब हम प्रोनाउंस करते हैं तो उसका हमेशा कॉन्टेक्स्ट आपको ग्रैब करना चाहिए, आपको समझना चाहिए कि किस कॉन्टेक्स्ट में बोला गया है। चलिए एग्जाम्पल से मैं आपको बता देती हूँ, ध्यान से सुनिएगा। मान लीजिए जो पहला वाला यहाँ पर बेयर वर्ड है उसको मैं यूज़ कर रही हूँ, सेंटेंस सुनिए। मान लीजिए मैंने बोला I can bear any situation in this time. एक बार फिर से रिपीट करती हूँ, I can bear any situation in this time. तो इस सेंटेंस को सुनकर आपको क्या लगा, मैंने कौन से वाले बेयर की बात की है? जी हाँ, फर्स्ट वाला बेयर, जिसका मतलब होता है सहन करना। जैसा कि दोस्तों आपने सेंटेंस में सुना, मैंने I can bear यानी कि कैन के बाद, मॉडल वर्ब के बाद, जैसे हम ऑक्सिलरी भी कह सकते हैं, ऑक्सिलरीज के बाद हमेशा मुख्य क्रियाएं यूज की जाती हैं, ठीक है। तो बेयर यहाँ पर मुख्य क्रिया होगी और इसी कॉन्टेक्स्ट में मैंने इसे यहाँ पर प्रोनाउंस किया है, बोला है। तो इस तरह से आपको जब कोई व्यक्ति कोई वर्ड, सिमिलर वर्ड्स का यूज़ करे और आप, आपको लगे कि आप कंफ्यूज हो रहे हैं, तो आपको सबसे पहले उसके बोले गए सेंटेंस में कॉन्टेक्स्ट पर ध्यान देना होगा कि किस कॉन्टेक्स्ट में उसने यह वर्ड बोला है। चलिए यहाँ पर एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लीजिए मैं कहती हूँ I saw a bear in my backyard. तो आपको इस सेंटेंस में क्या लग रहा है, मैंने कौन से वाले बेयर वर्ड का यूज़ किया है, यानी यहाँ पर बेयर की मीनिंग क्या है? जी हाँ, यहाँ पर बेयर की मीनिंग है भालू, क्योंकि मैं कह रही हूँ आई सॉ अ बेयर। देखिए सॉ यहाँ पर पहले से ही एक मेन वर्ब है, एक क्रिया है, क्रिया के बाद हम क्रिया नहीं यूज़ कर सकते। ऑब्वियसली हमने यहाँ पर भालू के अर्थ में बेयर वर्ड का यूज़ किया है। तो इस तरह से आपको केवल कॉन्टेक्स्ट को ग्रैब करना है, कॉन्टेक्स्ट को जानने की कोशिश करनी है कि किस कॉन्टेक्स्ट में सामने वाले ने सिमिलर वर्ड्स बोले हैं, तो उसमें ही आपको पहचान लेना है उसका अर्थ। सो आई होप फ्रेंड्स यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा कि मैं आपको क्या बताना चाह रही हूँ। चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो नेक्स्ट वर्ड की स्पेलिंग है बी ए आर ई। इसे आप बेयर इस तरह से प्रोनाउंस नहीं करेंगे, इसका pronunciation अलग है। सबसे पहले हम देखेंगे यूके का एक्सेंट जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। इसे आप प्रोनाउंस करेंगे यूके में बेयर। जी हाँ, बेयर। तो ये है यूके का एक्सेंट। और यदि हम इसे यूएस के एक्सेंट में प्रोनाउंस करते हैं तो वहां पर आर का साउंड आ जाएगा, जैसे बेयर, बेयर। ठीक है, तो इस तरह से हम इसे प्रोनाउंस करेंगे। तो जी यहाँ पर बेयर वर्ड की मीनिंग है अनढका, यानी कि अनकवर्ड, विदाउट एनी कवरिंग। जो चीज़ खुली हुई है, अनकवर्ड है, जिस पर कोई कवर नहीं है, कोई आवरण नहीं है। अब एक बात और मैं यहाँ पर ऐड करूंगी, यहाँ पर बी ए आर ई ये वाला जो बेयर वर्ड है यह एक एडजेक्टिव होता है। जी हाँ, इसे सेंटेंसेस में एज एन एडजेक्टिव यूज किया जाता है। तो इस तरह से आप इसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। चलिए इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। मान लीजिए मैंने सेंटेंस बोला there is a bare tree on the hill, यानी पहाड़ी पर एक अनढका, एक सूखा सा पेड़ है।
अब यहाँ पर आपको बेयर वर्ड से ये अंदाज़ा नहीं लगा लेना है कि पेड़ पर किसी तरह की कोई चादर चढ़ी होनी चाहिए थी जो अब नहीं है। जी नहीं, यहाँ पर थोड़ा डीप में हमें जाना होगा। यानी एक ऐसा पेड़ है वहाँ पर पहाड़ी पर जो पत्तियों से पहले ढका हुआ था, अब वो पत्तियाँ झड़ चुकी हैं जिसकी वजह से वो अनढका हो गया है। तो इस तरह से डीप अर्थ में हम बेयर वर्ड का यूज़ करते हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप सभी को मेरा ये डिस्क्रिप्शन ज़रूर समझ में आ रहा होगा। एक्चुअली दोस्तों I always believe in this statement that nothing should be in short but everything should be in detail. जी हाँ, मैं यहाँ पर कुछ भी शॉर्ट में नहीं बताने वाली हूँ, सब कुछ बताऊंगी लेकिन डिटेल में। चलिए बहुत हो गई तारीफ अपनी, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो जी जो नेक्स्ट वर्ड है उसकी स्पेलिंग है बी डबल ई आर। अब यहाँ पर इस वर्ड को हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे, चलिए सबसे पहले देखेंगे यूके का एक्सेंट। तो इसे हम प्रोनाउंस करेंगे बियर। एक बार फिर से बियर। आप देख पा रहे हैं यूके की एक्सेंट की खास बात यह है कि इसमें कभी भी आर को प्रोनाउंस नहीं किया जाता है, उसे स्किप कर दिया जाता है। तो यहाँ पर ये यूके का एक्सेंट है, लेकिन यदि इसे यूएस में बोला जाएगा तो कैसे बोला जाएगा, ध्यान से सुनिए। इसे हम बोलेंगे यानी कि प्रोनाउंस करेंगे बियर, बियर। जी हाँ, तो यहाँ पर बियर का मतलब होता है मादक पेय, यानी कि एक तरह की शराब, a type of alcoholic drink. I hope दोस्तों यहाँ पर आपके समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हम बियर को प्रोनाउंस करते हैं और इसका अर्थ होता है मादक पेय, यानी कि एक तरह की अल्कोहलिक ड्रिंक होती है ये। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में नेक्स्ट वर्ड जो कि है B E A R D, यानी कि बियर्ड। जी हाँ, इसे हम प्रोनाउंस करेंगे बियर्ड। यहाँ पर भी आर का pronunciation नहीं होगा क्योंकि इसे हम यूके में बोल रहे हैं, यानी कि यूके एक्सेंट में। अब इसे यूएस एक्सेंट में अगर बोलेंगे तो कुछ इस तरह से बोला जाएगा बियर्ड। एक बार फिर से बियर्ड। जी हाँ, ये है यूएस एक्सेंट जिसमें हम आर को उच्चारित कर रहे हैं। तो जी यदि आप बियर्ड बोल रहे हैं या फिर बियर्ड बोल रहे हैं तो दोनों का ही मतलब होता है दाढ़ी। और यहाँ पर जो बियर्ड वर्ड है यह एक नाउन वर्ड है। पिछला जो वर्ड था मैं वहाँ पर बता नहीं पाई, पिछला जो वर्ड था बियर वो भी एक नाउन वर्ड था। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं इस वीडियो का सबसे लास्ट वर्ड जिसकी स्पेलिंग है B I R D. Very simple, इसे हम प्रोनाउंस करेंगे बर्ड। यहाँ पर आर का pronunciation नहीं हो रहा है तो ये तो हो गया यूके का एक्सेंट। यदि हम आर को प्रोनाउंस करेंगे तो इसे कुछ इस तरह से बोला जाएगा बर्ड, बर्ड। ठीक है, तो यहाँ पर बर्ड भी एक नाउन वर्ड है और इसकी मीनिंग होती है पक्षी। सो आई होप फ्रेंड्स आप सभी को यह वीडियो ज़रूर समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो जल्दी से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और अपने एंथुजियाज्म को बनाए रखिए। तब तक के लिए take care, have a nice time, thanks for watching, bye bye.